Hello students, how are you? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे से होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छे से चल रही होगी। I am Rahul Bhatnagar, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम Partnership Accounts के profit and loss appropriation account को और अच्छे से समझेंगे और इसके ऊपर एक इलस्ट्रेशंस भी करेंगे। इससे पहले के वीडियो में स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको मालूम है, हमने Partnership Accounts के थ्योरेटिकल एस्पेक्ट को बहुत अच्छे से समझा है। हमने समझा अगर पार्टनरशिप एग्रीमेंट रिटर्न में है तो उससे पार्टनर्स को क्या क्या फ़ायदे हैं। हमने ये भी समझा अगर पार्टनरशिप एग्रीमेंट, जिसको हम पार्टनरशिप डीड भी कहते हैं, अगर वो रिटर्न में नहीं है तो उससे पार्टनर्स को क्या क्या नुकसान है। आज हम और आगे चलने से पहले थोड़ा सा पीछे चलते हैं, थोड़ा सा रिकॉल करते हैं। हम चलते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप के फाइनल अकाउंट की तरफ। जब हम सोल प्रोप्राइटरशिप का फाइनल अकाउंट बनाते हैं स्टूडेंट्स, तब हम सबसे पहले हम क्या बनाते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं। उसके बाद हम Profit and Loss Account बनाते हैं। I hope आपको सब रिकॉल हो रहा होगा जो आपने 11th class में पढ़ा है। ट्रेडिंग अकाउंट में हम सबसे पहले डेबिट साइड में क्या लिखते हैं, हम अगर हमारे पास अगर ओपनिंग स्टॉक का बैलेंस है तो वो लिखते हैं। इसके बाद हम परचेजेस लिखते हैं और परचेजेस से रिलेटेड जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं उनको लिखते हैं। और क्रेडिट साइड में हम सेल्स लिखते हैं और अगर कुछ स्टॉक हमारा अनसोल्ड रह गया है, जिसको हम क्लोजिंग स्टॉक भी बोलते हैं, उसको हम क्रेडिट साइड में लिखते हैं। और जो बैलेंसिंग फिगर आती है क्रेडिट साइड के आइटम से में से हम जब डेबिट साइड के आइटम्स को माइनस करते हैं तो जो फिगर आती है वो हमारा होता है ग्रॉस प्रॉफिट। I hope आपको ये सब अभी याद होगा क्योंकि अभी अभी आपने 11th class में इसको पढ़ा है। और इस ग्रॉस प्रॉफिट को ट्रांसफ़र किया जाता है to profit and loss account. इसके क्रेडिट साइड में हम इसको ट्रांसफ़र करते हैं। ग्रॉस प्रॉफिट की फिगर आपने यहाँ पे लिखते हैं और इस फिगर को ही आप यहाँ पे ट्रांसफ़र करते हैं by gross profit transferred from trading account. ठीक है, इतना तो क्लियर है। Profit and लॉस के डेबिट साइड में हम सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस लिखते हैं। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कौन से होते हैं? वो एक्सपेंसेस जो डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है हमारी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ से, हमारी ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ से, हमारी परचेजिंग एक्टिविटीज़ से, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपेंसेस होते हैं। इन एक्सपेंसेस को चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट? क्योंकि ये प्रॉफिट को रिड्यूस करते हैं, प्रॉफिट के अगेंस्ट में इनको चार्ज किया जाता है। ग्रॉस प्रॉफिट हमारा यहाँ पे निकल चुका है, इस ग्रॉस प्रॉफिट को फर्दर रिड्यूस किया जाता है इन एक्सपेंसेस के थ्रू, जिनको हम P&L account के डेबिट साइड में लिखते हैं। अब कौन कौन से एक्सपेंसेस हैं ये आपको सबको बहुत अच्छे से मालूम है। इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस आते हैं, जैसे कि स्टाफ को सैलरी देना, सैलरीज टू स्टाफ।
Electricity bill, insurance charges, taxes, इसकी बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है स्टूडेंट्स, यहाँ पे उन सबको नहीं लिखा जा सकता है। यहाँ पे जो आपके Partnership Accounts से रिलेटेड जो एक्सपेंसेस हैं, जिनको हम बोलते हैं चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, उनको मैं यहाँ लिख देता हूँ। जैसे कि मैनेजर्स कमीशन, ये अक्सर आपके एग्जाम में आता है मैनेजर्स कमीशन। इसके अलावा इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन, इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स, अगर किसी पार्टनर ने अपनी कैपिटल के अलावा कुछ और अमाउंट इन्वेस्ट किया है कंपनी के अंदर एज ए लोन, अगर उसने कंपनी को लोन अमाउंट दिया है तो उस लोन पे कंपनी उसको इंटरेस्ट देगी। कंपनी के लिए वो एक एक्सपेंस है, लेकिन पार्टनर के लिए वो एक इनकम है, तो वो पार्टनर की कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाएगा। लेकिन कंपनी के लिए क्योंकि एक्सपेंस है तो इसलिए P&L account के डेबिट साइड में आएगा इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन। चलिए और आगे चलते हैं। अब ग्रॉस प्रॉफिट्स में से अगर हम सारे इन इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस को निकाल दें, जिनको हम बोलते हैं चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट्स, इन सब एक्सपेंसेस को निकाल देते हैं तो हमारे पास फिगर आती है नेट प्रॉफिट की। स्टूडेंट्स, आपका काम Partnership Account में यहाँ से शुरू होता है जब हम निकाल लेते हैं नेट प्रॉफिट। इससे पहले के काम आपको अभी Partnership Accounts में नहीं करने, मतलब आपने ट्रेडिंग अकाउंट नहीं बनाना, मतलब आपने P&L account नहीं बनाना, आपके पास नेट प्रॉफिट की फिगर दी हुई होगी। इसके आगे का काम आपको Partnership Accounts में करना है। यहाँ मैं एक बात और आपको बता दूँ, जो भी हम अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, हमारे जो कंसेप्ट्स हैं, जो हम final account of sole proprietorship बनाते वक्त करते हैं, same will be followed in case of partnership accounts. हमारी अकाउंटिंग प्रोसीजर्स चेंज नहीं होंगे, चाहे वो Partnership Account हो या सोल प्रोप्राइटरशिप हो, वो सेम ही रहेंगे। हम जिस तरह से लेजर अकाउंट्स बना रहे हैं या जनरल एंट्रीज कर रहे हैं, ट्रायल बैलेंस बना रहे हैं, वो Partnership Accounts आने पर चेंज थोड़ी ना हो जाएगा, वही रहेगा। फ़र्क क्या है मैं आपको बताता हूँ। सोल प्रोप्राइटरशिप के केस में ये जो नेट प्रॉफिट है ये एंटायरली होता था इंडिविजुअल पर्सन के का, जो कि बिज़नेस को रन कर रहा है, जिसने बिज़नेस में फंड्स लगाए हुए हैं, इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। लेकिन in case of partnership firms ये जो प्रॉफिट है ये डिस्ट्रीब्यूट होगा दो या दो से तीन पार्टनर्स, जितने भी पार्टनर्स हैं उनके बीच में डिस्ट्रीब्यूट होगा। आपका जो मेन फंक्शंस है नेट प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करना, जिसको हम बोलते हैं अपोर्शनमेंट ऑफ प्रॉफिट, वो आपको करना है अमंग पार्टनर्स। इसके लिए एक अकाउंट बनाया जाता है जिसको बोला जाता है profit and loss appropriation account. Students, ये P&L appropriation account हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का ही एक्सटेंडेड पार्ट है। अप्रोप्रिएशंस मतलब डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशंस ऑफ नेट प्रॉफिट, इसको हम अपोर्शनमेंट ऑफ प्रॉफिट भी बोलते हैं। इस अकाउंट में हम नेट प्रॉफिट जो हमने अभी P&L account में बनाया है उसको हम यहाँ ट्रांसफ़र करते हैं क्रेडिट साइड में by net profit transferred from P&L account. उस फिगर को हम यहाँ लिखेंगे। अब इस नेट प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा अमंग पार्टनर्स। उसमें क्या क्या इंक्लूड होगा? टू पार्टनर्स सैलरी, अगर किसी पार्टनर को सैलरी देनी है, अगर ये एग्रीमेंट में दिया हुआ है तो पार्टनर को सैलरी देनी पड़ेगी। इसके अलावा अगर पार्टनर्स को उनकी कैपिटल के ऊपर इंटरेस्ट देना है तो वो इंटरेस्ट भी दिया जाएगा। पार्टनर्स के इंडिविजुअल नाम लिखे जाएंगे और उनके नाम के आगे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लिखा जाएगा। पार्टनर्स को अगर कमीशन देना है तो वो भी आएगा। इसके बाद जो जितना प्रॉफिट ट्रांसफ़र होगा, मान लीजिए अगर ए और बी दो पार्टनर्स हैं तो A is capital account, B is capital account. इस तरह से ये नेट प्रॉफिट को हम ट्रांसफ़र कर देंगे ए और बी पार्टनर्स में। हाँ, एक चीज़ और, क्रेडिट साइड में स्टूडेंट्स हम लिखेंगे बाय इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। अगर किसी पार्टनर्स ने ड्राइंग्स करी हैं फॉर his personal use, अगर कोई अमाउंट विड्रॉ किया है फॉर his personal use, तो उसके ऊपर अगर कंपनी इंटरेस्ट चार्ज करती है तो वो कंपनी के लिए, वो पार्टनरशिप फर्म के लिए वो एक इनकम है, इसलिए उसको लिखा जाएगा क्रेडिट साइड में। हम इनकम के साथ में ही उसको भी लिख देंगे क्रेडिट साइड में और उसका टोटल करेंगे। ये टोटल हमारी इनकम हो गई, नेट प्रॉफिट जो हमारा ट्रांसफ़र हुआ यहाँ पे प्लस इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। लेकिन ये जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स है ये एक एक्सपेंस है पार्टनर के लिए, तो उसके कैपिटल अकाउंट में हम डेबिट साइड में लिखेंगे। तो इसको भी हम और आगे अच्छे से समझेंगे जब हम न्यूमेरिकल पार्ट को करेंगे। चलिए अब हम और आगे चलते हैं। अब हम समझते हैं पार्टनरशिप एग्रीमेंट को। इसको मैंने पिछले अपने लेक्चर में बहुत अच्छे से समझाया है। पार्टनरशिप एग्रीमेंट को हम पार्टनरशिप डीड भी कहा जाता है। In case there is no partnership deed, अगर पार्टनरशिप डीड है ही नहीं, एग्रीमेंट रिटर्न में है ही नहीं, तब आपका काम बहुत आसान हो जाता है। तब क्या होगा, पार्टनर्स को सैलरी नहीं दी जाएगी। अगर पार्टनरशिप एग्रीमेंट ही नहीं है, उसमें लिखा हुआ ही नहीं है, तो किसी भी पार्टनर को सैलरी नहीं दी जाएगी। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी नहीं मिलेगा किसी भी पार्टनर को, अगर पार्टनरशिप डीड रिटर्न में नहीं है तो। पार्टनर्स को कमीशन भी नहीं मिलेगा।
और ये जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है जो as per their capital introduce होती है, वो भी एज़ पर their capital ना होके वो हो जाएगी इक्वल। मतलब दोनों पार्टनर्स को जो हमारा प्रॉफिट है वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूट होगा, ये हो जाएगा इक्वल। हाँ, अगर किसी पार्टनर ने कुछ फंड्स इंट्रोड्यूस किए हुए हैं कंपनी के अंदर एज ए लोन, तो उस लोन के ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा at the rate of 6%। Students, ये फिक्स रेट होता है 6% का रेट। अगर पार्टनरशिप डीड है या नहीं है तब भी हम 6% के हिसाब से interest on loan to partner देंगे। लेकिन ध्यान रहे, ये इंटरेस्ट ऑन लोन जो है चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, वो हमारे P&L appropriation account में नहीं आएगा, हमारे P&L account में आएगा। इस चीज़ का बहुत ध्यान रखिएगा। हमारे पास जो नेट प्रॉफिट आना चाहिए वो इंटरेस्ट ऑन लोन को कैलकुलेट करने के बाद ही आना चाहिए। इसी तरह अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी चार्ज नहीं करेगी कंपनी। अब आ जाइए, अगर पार्टनरशिप डीड है, यस, रिटर्न में एग्रीमेंट है, तब क्या होगा? हम पार्टनर्स को सैलरी भी देंगे, हम पार्टनर्स को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी देंगे। अगर पार्टनरशिप एग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि this much percent of interest on capital is to be given, this much of salary is to be given to partners, तो वो सब सैलरी भी दी जाएगी और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी दिया जाएगा। पार्टनर्स को कमीशन के बारे में भी अगर जिक्र किया हुआ है पार्टनरशिप डीड में तो वो भी दिया जाएगा। और जो रेशो दिया हुआ है profit sharing ratio, as per that ratio he profit को ट्रांसफ़र किया जाएगा ए और बी के कैपिटल अकाउंट में। It means जो पार्टनर्स को प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा वो as per their ratio, whatever is written in the partnership agreement में जो भी रेशो लिखी हुई है उस हिसाब से ही पार्टनर्स को प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा। इसी तरह अगर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स अगर पार्टनरशिप एग्रीमेंट में लिखा हुआ है तो वो भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी चार्ज किया जाएगा। और हाँ, इंटरेस्ट ऑन लोन, जैसे कि मैंने पहले बताया, चाहे पार्टनरशिप डीड है या नहीं है, interest on partners loan amount at the rate of 6% company को देना ही पड़ेगा। पार्टनरशिप फर्म को वो अपने पार्टनर को देना ही पड़ेगा at the rate of 6% only, इससे ज़्यादा नहीं देना। I hope students आपको ये सब समझ में आ गया होगा। ये थ्योरेटिकल पोर्शन मैंने अपने पिछले लेक्चर में भी कवर किया था, आज इसको हमने सिंपली रिकॉल किया है, इसको रिवाइज़ किया है, क्योंकि अब जो हम इलस्ट्रेशंस करने जा रहे हैं वो एंटायरली इस थ्योरेटिकल पोर्शन के ऊपर ही डिपेंड करेगी। आपको कुछ भी इलस्ट्रेशंस करने से पहले इनके इन एस्पेक्ट को समझना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैंने इसको एक बार दोबारा से आपको समझाने की कोशिश करी है। चलिए अब हम illustrations करते हैं। ये illustrations स्टूडेंट्स मैंने TS Grewal की बुक से ली है। मैंने इनको पॉइंट्स में लिख दिया है, बुक में आपको इस तरह नहीं लिखा हुआ है, मैंने आपको सिंपलेस्ट वे में समझाने के लिए इसको पॉइंट्स में कन्वर्ट कर दिया है। तो पहला पॉइंट है A and B are partner sharing profit and loss in 3:2 ratio. A और बी दो पार्टनर्स हैं, उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या है 3:2। Capital of A is 4 lakh, B is 3 lakhs. Interest on capital is 5% per annum. Interest on capital देना है 5% per annum. B is allowed annual salary of rupees 30,000। B को एनुअल सैलरी भी देनी है 30,000 में। स्टूडेंट्स यहाँ पे हमको ये नहीं लिखा है कि there is no partnership deed. अगर ऐसा नहीं लिखा है तो हम ये मान के चलेंगे कि there is a partnership, वहाँ पे एग्रीमेंट है और हमको ये सब बातों को फॉलो करना है। चलिए और आगे चलते हैं। स्टूडेंट्स इस इलस्ट्रेशंस को यहाँ पे लाने का मेरा मकसद पॉइंट नंबर 5 और 6 को समझाने का है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आपको ये दो पॉइंट समझ में आ गए तो आपको P&L appropriation account बनाने में कभी दिक्कत नहीं होगी। चलिए पॉइंट नंबर 5 को पढ़ते हैं, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। Profit for the year ending 31 March 2021 prior to the calculations of interest on capital but after charging B's salary is rupees 1,20,000। ये कहता है प्रॉफिट जो है 1,20,000 है, but prior to the calculations of interest on capital, interest on capital को कैलकुलेट करने से पहले, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमारे कहाँ आता है, P&L appropriation account में यहाँ पे आता है। इससे पहले जो प्रॉफिट है वो 1,20,000 है। ठीक है, इसमें तो कोई गलत बात नहीं है क्योंकि प्रॉफिट को पहले ही होना चाहिए, उसी को ही तो आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे। But after charging B's salary, जो बी की जो सैलरी है वो ये जो बोलता है B's salary is allowed 30,000 rupees, B's की जो सैलरी आएगी वो कहाँ आएगी, यहाँ पे आएगी P&L appropriation account में। बट आफ्टर चार्जिंग मतलब इसका मतलब प्रॉफिट को कैलकुलेट किया गया इस सैलरी को माइनस करने के बाद। चलिए इसको हम समझते हैं अभी। इसी तरह एक और पॉइंट को समझिएगा, a provision of 5% of the profit is to be made in respect of managers commissions. Managers commissions हमारा P&L account का पार्ट है, मैनेजर्स कमीशंस वो P&L appropriation account का पार्ट नहीं है, इसको भी ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम दोबारा से इलस्ट्रेशंस को पढ़ते जाएंगे और इसको सॉल्व करते चलेंगे। सबसे पहला पॉइंट है A and B are partner sharing profit and loss in ratio of 3:2। ठीक है, okay. Capital of A is 4 lakhs and B is 3 lakhs. Okay. Interest on capital is 5% per annum. 5% हमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, ए को भी देना है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ए को देना है 5%। 5% ऑन 4 lakhs हो गया 20,000।
इसी तरह आप बी का निकालिए, 5% on 3 lakhs that is 15,000। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है हमें लिखने में। यहाँ पे टोटल हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आ गया 35,000। यहाँ तक बड़ा आसान है। और आगे चलते हैं। B is allowed annual salary of 30,000। Salary partners की सैलरी कहाँ आएगी? P&L appropriation account में। हाँ, अगर किसी स्टाफ की सैलरी, एम्प्लॉय की सैलरी, मैनेजर की सैलरी रह जाती है तो वो P&L account में आएगी, P&L appropriation account में नहीं आएगी। लेकिन अगर पार्टनर की सैलरी है तो वो आएगी P&L appropriation account में। तो हमने पार्टनर्स को, हमने बी को सैलरी देनी है, पार्टनर सैलरी बी को देनी है, कितनी देनी है? 30,000 पर एनम है, एनुअल सैलरी है, ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पे पर मंथ नहीं लिखा है, एनुअली उसको 30,000 देना है, तो हम 30,000 लिख देते हैं यहाँ पे। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब आ जाइए फिफ्थ पॉइंट की तरफ। ये कहता है profit for the year ending 31 March 2021 कितना बता रहा है ये? 1,20,000। अभी हमने इसको यहाँ पे लिख दिया 1,20,000। ठीक है, ये क्या कहता है? Prior to the calculations of interest on capital, interest on capital को चार्ज करने से पहले का है, ठीक है, हाँ पहले का ही है। But after charging B's salary, इसका मतलब इंटरेस्ट, ये जो प्रॉफिट है 20 की सैलरी को माइनस करके लिखा गया है। वो क्यों लिखा गया है? ये तो पहले होना चाहिए था ना। इसका मतलब ये प्रॉफिट जो हमारी फिगर है ये गलत है। हमारा नेट प्रॉफिट हमारा कितना होगा? 1,50,000। इस 1,20,000 में हम 30,000 ऐड कर देंगे, इसमें हमने ऐड किया है 30,000। इस 150 में से ही तो हमने 30,000 दिए हैं। यहाँ पे लिखा है but after charging 20 salary, 20 salary की सैलरी को चार्ज करने के बाद क्यों है ये प्रॉफिट? ये तो पहले वाला प्रॉफिट होना चाहिए ना, तो इसलिए हमने इसको 150 लिख दिया। चलिए और आगे चलते हैं। A provision of 5% of the profit is to be made in respect of managers commission. अब देखिए मैनेजर का जो कमीशन है वो हमारा पार्ट है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का। हमारा नेट प्रॉफिट आ गया है, लेकिन हमने अभी मैनेजर्स को कमीशन ही नहीं दिया। मैंने अपने पिछले illustration में भी बताया था, अगर ये नेट प्रॉफिट आपको दे रहे हैं और मैनेजर्स कमीशन नहीं दिया गया है अभी, जो कि हमारा चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, तो इसका मतलब ये फिगर भी गलत है। हमारा नेट प्रॉफिट ये नहीं है, हमारा नेट प्रॉफिट तो मैनेजर्स कमीशन को निकालने के बाद आएगा। अब हमें दोबारा से और पीछे चलना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की तरफ, जहाँ पे हम प्रॉफिट को लिखेंगे 1,50,000। इसको आप ग्रॉस प्रॉफिट मत लिखिएगा, बाय प्रॉफिट 1,50,000। यहाँ पे अब हम 5% मैनेजर्स कमीशन देंगे। मैनेजर्स कमीशन कितना है, जो पोर्शन रेलेवेंट नहीं है उसको हम हटा देते हैं।
मैनेजर्स कमीशंस है 5%, 5% of 1,50,000, it means 7,500, 7,500। अब देखिए नेट प्रॉफिट जो हमने पहले यहाँ 150 निकाला था 1,50,000, अब वो फिर से रिड्यूस हो गया। अब कितना रिड्यूस हो गया? 1,42,500, 1,50,000। ये students profit and loss account आपको बनाना है, एज it is आपको शो करना है मैनेजर्स कमीशंस को। मैनेजर कमीशन जो है हमारा profit and loss account का पार्ट है, इसलिए अगर वो कहता है हमने नेट प्रॉफिट निकाल दिया है तो ये नेट प्रॉफिट गलत निकाला है। नेट प्रॉफिट तो अब निकला है हमारा 1,42,500। अब हम इस सबको हटा दो, अब यहाँ पे लिखिए 1,42,500। अब हम प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं as per their ratio 3:2। हमारे पास इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स अभी इस क्वेश्चन में नहीं है, इसको आप हटा दीजिए। पार्टनर्स कमीशंस भी नहीं है, इसको भी हम हटा सकते हैं। हमने टोटल कर दिया 1,42,500, दोनों तरफ हमने टोटल कर दिया 1,42,500। अब इस फिगर में से अगर हम इन दोनों को माइनस कर देते हैं तो हमारे पास आ जाता है 77,500। 77,500 को आप 3:2 की रेशो में आप इसको कैलकुलेट करिए, ए और बी की कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। ए के अकाउंट में जाएगा 46,500 और बी के अकाउंट में जाएगा 31,000। इन दोनों का टोटल आप देखेंगे 77,500 आएगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ हमारा ये क्वेश्चन पूरा हो जाता है। आपने देखा इन दोनों पॉइंट्स की वजह से हमको कितने चेंजेस करने पड़े हैं, और इन पॉइंट्स को समझाने के लिए ही मैं इस क्वेश्चन को यहाँ पे लेके आया हूँ। अगर आपने इस क्वेश्चन में इन पॉइंट्स को समझ लिया है तो आप P&L appropriation account बनाने में गलती नहीं करोगे। एक बार फिर से मैं आपको रिवाइज़ करवा देता हूँ स्टूडेंट्स। यहाँ पे हमको जो प्रॉफिट दिया हुआ था for the year ending 2021 वो 1,20,000 दिया हुआ था, लेकिन यहाँ ये कहता है this profit is after charging B's salary, B's salary थी 30,000। It means हमारा जो प्रॉफिट है वो 30,000 उसमें और ऐड करेंगे तब जाके नेट प्रॉफिट निकलेगा। हमने उसको क्या किया, 1,20,000 में 30,000 ऐड कर दिए, 150 कर दिया।
इसके बाद वो कहता है provision of 5% of the profit is to be made in respect of manager's commission. Manager commission अभी भी रह गया। अगर हमने 1,50,000 ये हमारा नेट प्रॉफिट है तो ये गलत है, हमें पहले मैनेजर कमीशन निकालना पड़ेगा ना। मैनेजर कमीशन पार्ट है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का। तो फिर से अब रिवर्स चलिए, अब आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाइए, यहाँ पे प्रॉफिट लिखिए 1,50,000 और मैनेजर कमीशन निकालिए 5% ऑन 1,50,000, that is 7,500। उसके बेस पे हमने प्रॉफिट कैलकुलेट किया 1,42,500। इस प्रॉफिट को हमने यहाँ लिख दिया और इसको प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में इसको डिवाइड कर दिया 3:2 की रेशो में। तो ये स्टूडेंट्स हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो में हम पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट्स को समझेंगे, कितने टाइप्स के कैपिटल अकाउंट्स बन सकते हैं और इसके ऊपर इलस्ट्रेशंस भी करेंगे। तो चलिए बने रहिए हमारे साथ, हमारे वीडियोस को देखते रहिए। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छा लगा है तो उसको लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के बीच में और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Partnership Accounts को कंटिन्यू करते हुए। Thank you very much.